6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे यह वही दिन था जब अयोध्या में देश भर से आए लाखों लाख कार सेवकों ने विवादित बाबरी ढांचे को गिराकर टेंट में राम जी को विराजित करके मंदिर बनने का सपना देखा था। आज इकतीस साल बाद यह सपना साकार हो रहा है। बाईस जनवरी 2024 को Ram Lala टेंट से निकलकर भव्य मंदिर में विराजित होंगे। आपको बता दें कि लाखों लाख कार सेवकों में Madhya Pradesh के खरगोन के ग्राम चोली निवासी छप्पन साल के अमर सिंह ठाकुर भी उन्हीं में से एक हैं। अयोध्या की कार सेवा को याद करते हुए उन्होंने कहा कि इक्कीस अप्रैल को उनकी शादी हुई थी। उनतीस नवंबर को मित्र ने कहा ट्रेन के टिकट ले आया हूँ, कार सेवा के लिए चलना है। बस फिर क्या था, घर में माता पिता से कहा, लेकिन माता पिता ने भी जाने से रोका, पर कार सेवा करनी थी, इसलिए जय श्री राम का नारा लगाते हुए छः दिन पहले ही अयोध्या के लिए निकल पड़े। पत्नी खेत में गई हुई थी, आने का इंतजार नहीं किया क्योंकि राम जी के काम से जाना था। शाम को पत्नी को घर वालों से पता चला, मोबाइल नहीं थे इसलिए बात भी नहीं कर सकी। उन्होंने कहा कि आज खुद पर गर्व महसूस करते हैं, राम जी का कार्य किया है इसलिए राम मंदिर बन रहा है, इसकी खुशी इतनी है कि शब्दों में बयां नहीं कर सकते। जिस दिन प्राण प्रतिष्ठा होगी उस दिन पूरे गांव में फेरी निकालेंगे, घरों में दिए जलाकर आतिशबाजी करके फिर एक बार दिवाली मनाएंगे।
वो 6 दिसंबर को भी 12 बजे तक हमको ये नहीं मालूम था कि ये ढांचा गिरेगा कि या सब वही मंच से, सभा मंच से यही बता रहे थे आपने बालू ला, सरजू से बालू लाना है और यहाँ इकट्ठी करना है। पर वहाँ सभा मंडप में था, वो पास में ही था, मंदिर और सभा मंडप पास में ही था। तो वहाँ से सभा इधर चल रही, उधर वो जो था गुम्बज वो टूटने लग गया। देखते देखते वो फिर हम भी गए तो पुलिस वालों ने बहुत मदद की, आसपास कटीले तार लगे हुए थे। 12 बजे तक सभा चल रही, उसके बाद भी नहीं मालूम था कि ये ढांचा टूटने वाला है, आज ढांचा टूटेगा ये भी मालूम नहीं था। किसी भी कार से कार जो गए थे उनको मालूम नहीं था कि यहाँ ये होने वाला है। सभा इधर चल रही, उधर वो ढांचा गिर रहा, जिसके बाद में सब लोग इधर से सभा से उठ के उधर गए।
कार सेवा के लिए यहाँ से निकले तो घर में क्या माहौल था?
हम्म। तो घर वाले ने मना किया, कहाँ जाए खाली माली मरे करी जाएगा, इनका क्या मतलब निकलो वहाँ जाने का। मम्मी पापा तो वही यही बोल रहे हैं। अरे मेरी शादी हुई अप्रैल में, बता रहे हो अप्रैल में 21 अप्रैल को शादी हुई, और मिसेस तो खेत में गई हुई थी।
उन मिसेस को तो मालूम ही नहीं कि कहाँ गए क्या नहीं घर आई जब मालूम पड़ा कि वहाँ अयोध्या गया वहाँ।
क्योंकि राम मंदिर बनकर तैयार है, कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है नहीं वो किस्मत वाले हैं नहीं कि गए थे वहाँ पे जो था। अब ये कल्पना नहीं की थी वहाँ राम मंदिर बनेगा। बाईस जनवरी उसका हम पाँच फरवरी को हमको बुलाया शायद।
छब्बीस जनवरी को जब प्राण प्रतिष्ठा होगी तो किस तरह से त्योहार क्या क्या कैसे उसको मनाएंगे आप?
उत्सव मनाएंगे नहीं।
Local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।